दोस्तों आज हम गोखरू के पायदे के बारे में जानकारी लेंगे गोखरू एक ऐसी जड़ी पुटी है चो सरील को ताकत से भर देती है और उर्जावान बनाये रखती है गोखरू का पौधा जमिन पर फेलता है और चत्य की रुप में होता है या कांटेदार होता है और इसे कांटी गोखरू भी कहा जाता है गोख्रू की दो प्रजाति पाई जाती है एक छोटी गोख्रू और दूसरी बड़ी गोख्रू इसमें हम आज छोटी गोख्रू के बारे में आपको बता रहे है गोखरू ज्यादा तर सड़क के किनारों पर मेडानी इलाकों में और खेतों में कपतवार के रुप में उत्पन होता है इसकी दोसी तीन फिट लंबी साखाई चारों और फैल जाती है पत्ते चने की भाती होते है और आकार में कुछ बड़े लगते है इसके पुस्प छोटे, पिली रंकी और चक्राकार होते है जिसकी अलग-अलग बासाओ में इसे गोखरू, हतचीकार, छोटा गोखरू और सराटे जैसे नामों से जाना जाता है दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाए और ओल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें जिससे हमारी हरने वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे गोकरू का गुणतर्म वातपित सामक वेदना को मिटाने वाला और रक्तपित सामक होता है यह रदय के लिए हितकारी कप को दूर करने वाला गर्ब का स्थापन करने वाला और सुजन को दूर करता है इसके अलावा यह मुत्रा सही का सोधन करता है पेशयब की रुकावट दूर करता है और पत्रे में लाब कारे होता है। शरिर की दुरबलता दूर करने के लिए और योन सक्ति बटाने के लिए गोकुरू का उपयोग किया जाता है। इसके लिए गोकुरू के 20 ग्राम फलो को 500 ग्राम दुद में अच्छी तरह से उबाले। फिर चान कर इसे रोजाना सेवन करने से ताकत और मर्दान की बढ़ती है। इसके लिए गोकुरू के फलो के चुर्ण के 10-20 ग्राम मात्रा की पंकी रोजाना लेने से स्त्रियों की बांशपन की सुमश्या मिठती है। पत्थरी को दुर करने में गोकुरू का कोई चवाब नहीं। इसके लिए पांच ग्राम गोकुरू के चुर्ण को एक चमच सहथ के साथ मिला कर दिन में दो बार मरिज को पिला दे। और उपर बकरी का दूद पिलाए। ऐसा लगातार एक सब्धा तक करने से पत्थरी तूटकर पेशाप की रास्ते बाहर निकल जाती है।